हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, कल निफ्टी 50 की एक्सपायरी है और आज मार्केट में एक साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला। कहीं ना कहीं आपको निफ्टी 50 कहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया, Previous Day High के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया और प्रीवियस डे क्लोजिंग के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया। एक कैंडल ने ब्रेकडाउन भी देने की कोशिश की अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखेंगे, लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया और फिर से आपको एक मोमेंटम देखने को मिला और ज्यादातर साइडवेज रहा। अब ये बहुत ज़्यादा बेहतर रहता है कि अगर एक्सपायरी से पहले मार्केट साइडवेज हो जाता है तो पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है कि भाई जिस भी तरफ मार्केट निकलेगा वहां से आपको एक मोमेंटम मिल सकता है। क्योंकि अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देके ऊपर निकला तो पॉजिटिव साइड आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, या फिर इसका ब्रेकडाउन देके नीचे निकला तो नेगेटिव साइड आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। सारी चीज़ों का हम डिस्कशन करेंगे, प्रॉपर लॉजिक समझेंगे, लेकिन उससे पहले हम चलते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे कुछ चीज़ें देखनी जरूरी है, जैसे कि हमें बैंक निफ्टी में भी डोजी काफ़ी दिखाई दे रही है आजकल और निफ्टी 50 में भी दिखाई दे रही है। यहाँ पे दिखाई दी थी, ये देखो, ये देखो, और आज भी आपको काइंड ऑफ डोजी देखने को मिल रही है। अब ये किस तरह की डोजी है या किस टाइप की डोजी है अगर आप नहीं जानते तो मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड की हुई है, उम्मीद है आपने देख ली होगी। ये वाली वीडियो है, मैंने लास्ट वीकेंड पे प्रोवाइड की थी। वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा लंबी है, लगभग 50 मिनट के आसपास के है, लेकिन आपको काफ़ी बेहतरीन लर्निंग मिलेगी। बिल्कुल बेसिक से प्रॉपर एंट्री, स्टॉप लॉस, सारी चीज़ें विद एग्जांपल आपको समझाई गई है। डोजी कितने टाइप के होते हैं, चाहे वो ग्रेवस्टोन डोजी हो, ड्रैगन फ्लाई डोजी हो, लॉन्ग लेग डोजी हो, या फिर लॉन्ग लेग डोजी के भी दो पार्ट किए गए हैं, बियरिश लॉन्ग लेग डोजी हो या बुलिश लॉन्ग लेग डोजी हो, कहाँ पे ये बनती है, किससे पहले अप ट्रेंड होता है, किससे पहले डाउन ट्रेंड होता है, मार्केट कैसे मोमेंटम दिखा सकता है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना होता है, एंट्री किस हिसाब से प्लान की जाती है, सारी चीज़ें इसमें एक्सप्लेन की गई है। टाइम निकाल के देख लेना, क्योंकि डोजी मार्केट में बहुत ज़्यादा बनती हुई दिखाई दे रही है, चाहे बैंक निफ्टी की बात करो चाहे निफ्टी 50 की बात करो। तो ये आपको सिनेरियो समझ में आ गया। अब पहली चीज हमने एक लास्ट टाइम भी नोट करी थी, फिर से हम नोट करेंगे कि कहीं ना कहीं मार्केट में बायर्स एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखना ये होगा, सेलर्स भी पूरी कोशिश से लगे हुए हैं कि भाई मार्केट नीचे आए, लेकिन अब देखना ये है कि भाई किसकी जीत होगी, बायर्स की जीत होगी या सेलर्स की जीत होगी, क्योंकि आपको दोनों चीज के लिए तैयार रहना है। भाई जिस भी साइड आपको अपॉर्चुनिटी दिखाई देगी आप तुरंत ही मार्केट में उसी साइड पोजीशंस लेंगे, प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करते हुए, क्योंकि अगर आपके हिसाब से मार्केट नहीं गया तो आपका स्टॉप लॉस हिट होकर निकल जाएगा, इसलिए स्टॉप लॉस को प्रॉपर तरीके से फॉलो करना है। आइए अब मैं आपको लॉजिक पे लेके चलता हूँ। सिंपल सिंपल से यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। अगर आप सिनेरियो देखेंगे आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, ये आपका क्या है, ये प्रीवियस डे क्लोजिंग है, ये आपका क्या है, Previous Day High है। मार्केट यहीं पे ही इसी जोन पे सपोर्ट ले रहा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे। हालांकि इस एरिया में मार्केट ने ब्रेकडाउन भी दिया था, लेकिन फॉलोअर कैंडल नहीं बनी और ना ही ये सस्टेन कर पाया। यहीं से आपको मोमेंटम देखने को मिलेगा, बल्कि यहाँ पे आपको एक इनसाइड कैंडल जरूर देखने को मिल रही है और उसके बाद ये काफी बेहतरीन मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन जरूरी वो नहीं है, जरूरी आपके लिए है कि मार्केट साइडवेज गया और कहीं ना कहीं अपने Previous Day High और प्रीवियस डे क्लोजिंग की रेस्पेक्ट करता हुआ दिखाई दिया पूरे दिन। ब्रेकडाउन देने की कोशिश करता रहा, शुरुआत में ही ब्रेकडाउन देने की कोशिश की, फिर से की, फिर ब्रेकडाउन दे भी दिया लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया, फिर वापस आया, फिर से ब्रेकडाउन देने की कोशिश की लेकिन सपोर्ट लेके बाउंस कर गया, फिर वापस आया, फिर से ब्रेकडाउन देने की कोशिश की लेकिन दे नहीं पाया, फिर से बाउंस कर गया। तो यानी कि कुल मिला के हमें ये समझ में आ रहा है कि ये जोन हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होकर निकल जाता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, यही सिचुएशन हमने यहाँ पे पहले भी देखी थी। यहाँ पे आप देखेंगे सिक्स्थ का आपको डे क्लोजिंग और सिक्स्थ का डे हाई इस जोन में दिखाई देगा। फिर सेवंथ पे फोकस करो, सेवंथ की भी डे क्लोजिंग और सेवंथ का भी डे हाई आपको इस जोन में दिखाई दे रहा है। आज फोकस करो, आज पहले एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, ब्रेकआउट मिल गया, अब ये सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। यानी कि हमारे लिए जो रेजिस्टेंस था ब्रेकआउट मिल गया, वो सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। यानी कि यहां से हम क्या समझे कि भाई जब तक मार्केट अपने प्रीवियस डे लो को नहीं निकालता, यही सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन नहीं देता, तब तक नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटीज के बारे में नहीं सोचना है। यहां से इतना समझ में आ गया हमें क्लियर क्लियर। दूसरी चीज, अब इस वाले सिनेरियो को भी देख लो, इसका भी मार्केट ने बहुत ब्रेकआउट देने की कोशिश की आज, लेकिन दे नहीं पाया। तो इसका मतलब जब तक Previous Day High नहीं निकलता तब तक हमें पॉजिटिव साइड में नहीं सोचना है। तो इस बीच क्या करना है, इस बीच आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ छोटी अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है, स्कैल्पिंग पे फोकस करना है, नहीं तो दूर ही रहोगे तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि इस बीच मार्केट कहीं ना कहीं साइडवेज होने की कोशिश करेगा। अगर इस बीच रहेगा तो शांति से मैं तो सजेस्ट करूंगा दूर बैठे रहना, या तो मार्केट अपने Previous Day High को निकाले या फिर मार्केट अपने प्रीवियस डे लो को निकाले, क्योंकि अगर प्रीवियस डे लो को निकालता है तो इस सपोर्ट जोन को भी निकाल देगा, अगर Previous Day High को निकालता है तो इस वाले रेजिस्टेंस जोन को भी निकाल देगा। इस बीच रहेगा तो इसका मतलब मार्केट फिर से साइडवेज हो गया है, तो शांति से बैठे रहना, ऑब्जर्व करते रहना मार्केट को। अगर मार्केट इसी बीच गया तो आपको कहीं अपॉर्चुनिटी देगा, लेकिन आपको लालच में नहीं फंसना है। जैसे यहाँ पे भी आप देखेंगे, यहाँ पे भी आपको बहुत सारी चीजें दिखाई देगी, एक काइंड ऑफ ट्रेंड लाइन, इसका ब्रेकआउट, फिर यहाँ पे आपको दिखाई देगा इसका ब्रेकआउट, ऐसे बहुत सारे सिनेरियो, यहाँ पे आपको ट्रेंड लाइन, इसका ब्रेकडाउन, बहुत सारी चीजें दिखाएगा, लेकिन शांति से बैठे रहना अपने आप पे कंट्रोल करके। आइए अब हम सीधा चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे।
देखो होमवर्क तो आपको पता चल गया, अगर आप डोजी के बारे में समझना चाहते हैं तो ये वाली वीडियो जाके देख लेना, थोड़ी लंबी है पर लेकिन आपको इंटरेस्टिंग लगेगी। अभी हम यहाँ पे आ गए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। अब यहाँ पे चीजें समझते हैं। यहाँ पे आपको क्लियर क्लियर दिखाई दे रहा होगा कि आज का मार्केट साइडवेज गया। तो सिंपल सिंपल सा मार्क कर लो, ये Previous Day High, ये आपका प्रीवियस डे लो, यहाँ पे आपकी प्रीवियस डे क्लोजिंग है, ठीक है। तो अभी हमने क्या समझा कि भाई या तो मार्केट अपने Previous Day High को निकाले तब पॉजिटिव साइड हम सोचेंगे, या फिर मार्केट अपने प्रीवियस डे लो को निकाले तब हम नेगेटिव साइड हम सोचेंगे। ये चीज हमें यहाँ पे समझ में आ गई, क्लियर हो गया। इस बीच रहेगा तो कुछ भी नहीं करना है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे हम Previous Day High के ब्रेकआउट का इंतजार करेंगे। अगर ब्रेकआउट मिलकर प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तब हम सोचेंगे अगले रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी है 19,520, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 19,560 के अराउंड। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन होने दो। साथ के साथ यहाँ पे देखो कहीं ना कहीं मार्केट 19,400 पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा था, इसका भी आपको ब्रेकडाउन मिल जाएगा। इस सिचुएशन में जो सेवंथ का डे लो रहेगा ये आपके अगले सपोर्ट की पॉसिबिलिटी बन जाएगी। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देता है, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तब भी आपको Previous Day High पे फोकस करना है, इससे कितनी दूर या कितनी नजदीक आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है। अगर ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगी तो ट्रेड को एकदम अवॉइड कर देना, क्योंकि पहले हम ये डिस्कशन कर चुके हैं, यहाँ पे बड़ी गैप अप ओपनिंग मिली थी, यहाँ पे बड़ी गैप अप ओपनिंग मिली थी, यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट ने साइडवेज जाने की कोशिश की थी क्योंकि वो पहले ही पूरा मोमेंटम दे चुका था। अगर ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई तो ट्रेड को अवॉइड करना है, अगर 100 प्लस पॉइंट की आपको गैप अप ओपनिंग मिल गई ट्रेड को अवॉइड करना है। लेकिन अगर कहीं ना कहीं मार्केट Previous Day High के आसपास ही आपको गैप अप ओपनिंग देता है और ब्रेकआउट देके ऊपर का मोमेंटम दिखाने की कोशिश करता है तो यहाँ से आपके लिए पॉजिटिव साइड की अपॉर्चुनिटीज बन सकती है। लेकिन वहीं पे अगर मार्केट अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग दे देता है, इस सिचुएशन पे आप क्या करेंगे? इस सिचुएशन पे आपको ध्यान ये रखना है, आप फोकस करेंगे 19,400 पे, यानी कि अपने प्रीवियस डे लो के आसपास। अगर मार्केट इसी के आसपास गैप डाउन ओपनिंग देके ब्रेक डाउन दे देता है तो आपको नीचे की तरफ पता है सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज क्या क्या हो सकती है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर चलने की कोशिश करता है तो पहला रेजिस्टेंस प्रीवियस डे क्लोजिंग, फिर प्रीवियस डे हाई, यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। अगर मार्केट टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट देता है तो और भी अच्छी बात है, लेकिन अगर मार्केट ब्रेकआउट नहीं दे रहा है और यहीं पे टाइम स्पेंड करने लगा तो इसका मतलब मार्केट कहीं ना कहीं साइडवेज जाने की कोशिश कर रहा है। तो इस सिचुएशन पे नई पोजीशन बनाने की कोशिश मत करना अगर आप ऑलरेडी पोजीशन में होंगे, क्योंकि आपका प्रीमियम धीरे धीरे गलत रहेगा, तो उस पोजीशन से बाहर निकलने की कोशिश करना। दोस्तों फिलहाल 50% का ऑफ चल रहा है सभी कोर्सेज पे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। दीपावली के लिए किया गया है, जल्दी ये ऑफर खत्म कर दिया जाएगा। उम्मीद है आपने इसका बेनिफिट उठाया होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.